नमस्कार दोस्तों, Comptative Study Point में आपका स्वागत है दोस्तों, आज हम खंड सिक्चा अधिकारी के लिए बायोलाजी संबंधित उन महत्मूर प्रशनों कर लेकर के आए हैं जो UPPSC के पसे निंदा प्रसन है और UPPSC लगभग हर एक्जाम में इन प्रशनों को पूचता है दोस्तों, हम खंड सिक्चा अधिकारी के लिए और भी वीडियो बना चुके हैं अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो उपर सो हो रही आई बटन पर क्लिक करके या चैनल के UPBEO प्लेइलिस्ट में जा करके उनको देख सकते हैं तो शुरू करते हैं और देखते हैं आज का पहला प्रशन क्या है दोस्तों, आज का पहला प्रशन है विटामिन्स क्या होते हैं तो आपके आपसंस हैं कार्बनिक योगिक, अकार्बनिक योगिक, जीविच जीव या इन में से कोई नहीं आप जिस करिए आपका सही उत्तर है कार्बनिक योगिक और इसका डिटेल्स है विटामिन्स जटिल कार्बनिक योगिक होते हैं जो कि सरीर में उपा पचाई, अब क्रियाओं में उत्प्रेरकों की क्रियाओं का नियंतरन करते हैं। विटामिन्स की दो स्रेणिया हैं, पहली जल में घुलंसील, दूसरी वसा में घुलंसील। हमारा दूसा प्रश्न है निम लिखित में से कौन सत्तो पॉधे के विकास के लिए आवस्यक नहीं है तो पहला है sodium, दूसरा potassium, तीसरा calcium या चौथा magnesium तो गेस के लिए आप… आपका सही उत्तर है sodium इसका details देख लीजीह पौधे के विकास के लिए 16 अनिवारे तक्तों को चिन्धित किया गया है जिन में से 9 किया उसकता व्रिहद है ये क्रमसा है नाइट्रोजन, फासफोरस, पोटैसियम, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, लाओ, जिंक, मैगनीज, बोरान, तांबा, सलफर, मॉलिबडेनम और क्लोरीन आदि हमारा अगला प्रशन है भोजन वर्ग में प्रत यूनिट कैलोरी की मात्रा सरवाधिक होती है तो आपके आपसंस हैं पहला विटामिन में, दूसरा वसा में, तीसरा कार्बो हाइड्रेट में, या चौथा प्रोटीन में तो गेस करिए आप, आपका सही उत्तर होगा वसा में, इसका डिटेल्स है, भोजन के वर्ग में वसा में प्रत यूनिट कैलोरी की मात्रा सरवाधिक होती है क्योंकि इनमें आक्सीजन कम होनी के कारण आक्सीडेशन अधिक होता है एक ग्राम वसा के जारण से 9.3 कीलो कैलोरी उर्जा की प्राप्ती होती है अगला प्रश्न है, निमनि में से कौन सा विटामिन, यूम उनकी कमी वाला रोग सुमेलिक नहीं है तो आपके आप्संस हैं कैलसी, फिरॉल, अस्थिर गुनता, नाइसीन, पिलाग्रा, कोबालमिन, संगहातिक, रक्तालपता, या रिवो फ्लेविन, बेरी-बेरी तो आपका सही उत्तर होगा, रिवो फ्लेविन इसका डिटेल है, रिवो फ्लेविन, विटामिन B2 का रसायनिक नाम है, जिसकी कमी से सारेजिक भार कम हो जाता है हमारा अगला प्रशन है, विटामिन C का मुख्य स्रोथ है तो आपके अप्सन है, कच्चे एवन ताजे फल, दूसरा दूद, तीसरा घी, या चवथा डाले तो गेस करिए आप, आपका सही उत्तर होगा, कच्चे एवन ताजे फल अगला प्रशन है, घाओ के भढ़ने में सहायक विटामिन है पहला है आपके सामने अप्सन विटामिन B, दूसरा विटामिन C, तीसरा विटामिन A, या चवथा विटामिन D तो आपके सामने अप्सन्स आ गये हैं, अब आप इनको गेस करिए आपका सही उत्तर होगा विटामिन C विटामिन C घाव के भढ़ने में सहाई विटामिन होता है अगला प्रशन है किसके आउसोसन में विटामिन C मदद करता है तो आपके आपसंस हैं लौह के आउसोसन में कैलसियम, आयोडीन या सोडियम की तो आपका सही उत्तर होगा लौह के उसोचन में विटामिन C मदद करता है अगला प्रश्ण है विटामिनों में कौन सा सरीर में भंडारित नहीं होता है तो आपके आप्शन है विटामिन A या विटामिन B या विटामिन C या विटामिन E गेस करिए आप, आपका सही उत्तर होगा, विटामिन C अगला प्रशन है, रुधिर इसकंदर में कौन सा विटामिन प्रभावी होता है तो आपके आप्शन है, विटामिन K, विटामिन A, विटामिन B या विटामिन C गेस करिए आप आपका सही उत्तर है विटामिन K अगला प्रश्ण है विटामिन D का मुख्य स्रोत तथा इसकी कमी से होने वाला रोग है तो पहला अप्सन है नीम्बू, पिलाग्रा, दूसरा संत्रा बेरी-बेरी, तीसरा काजू, रक्तालपता चौथा सूर के किर्णे रिकेट्स एयोम आश्टियो पोरोसिस तो आपका सही उत्तर होगा गेस करिए आप सूर के किर्णे रिकेट्स एयोम आश्टियो पोरोसिस विटामिन D का मुख्य स्रोत सूर के किर्णे हैं तथा इसकी कमी से रिकेट्स, एम, आश्टियो, पोरोसिस नामक रोग हो जाता है। अगला प्रशन है, मानो सरीर में विटामिन A संचित रहता है, तथा इसकी सरवाधिक मात्रा किसमें पाई जाती है। तो आपके आपसन है, लीवर में और इसकी मात्रा सरवाधिक गाजरन पाई जाती है, या तोचा में पत्ता गोभी, फुपछूस में, पालत में, चोथा है विरिक में फूल गोभी, तो गेस करिए आप, आपका सही उत्तर है, मानो सरीर में विटामिन A लिवर में संचित रहत तथा इसकी सरवाधिक मात्रा गाजर में पाईती है और विटामिन A की कमी से रतंधी नामक रोग हो जाता है अगला प्रशन है साइनो कोबालमीन क्या है तथा किस विटामिन में कोबाल्ट होता है तो दोनों का उत्तर एक ही है, पहला option है vitamin B2, दूसरा है vitamin B6, तीसरा है vitamin B12, चौथा है vitamin B1, तो आप गेस करिए आपका सही उत्तर क्या होगा, आपका सही उत्तर है vitamin B12, इसका detail है, vitamin B12 का रासाइनिक नाम, साइनो, कोबालमिन है, तथा इसका महत्पूर्ण स्रोथ, मांस, मचली, या क्रित, दूध, पनीर इत्यादी है, अगला प्रशन है, जल में घुलन सील vitamin है, तो आपके सामने option है vitamin A, दूसरा है vitamin B, या C, तीसरा है vitamin D, या चौथा vitamin E, तो गेस करिए vitamin है, अगला प्रशन है, वसा में घुलन सील vitamin है, दीखे दो प्रकार में बताया था है, vitamin के दो प्रकार होते हैं, तो ये पहला तो विटामिन, जल में घुलन सील vitamin हो गए, अब ये वसा में घुलन सील vitamin पूंच रहे हैं, तो आपके option है vitamin A, या vitamin B, vitamin B, या vitamin C, vitamin C, या vitamin D, या vitamin A,D ,E ,K तो guess करिए आप। का सही उत्तर है विटामिन A,D ,E, ,K विटामिन जो होते हैं वह Aun甲 में घुलनzीव विटामिन अगला प्रश्न है सही सुमेलन नहीं है तो आपको यह बताना है कि कान सा सुमेलन carn सही नहीं है आपके सामने विटामिन दिये गए हैं और उनसे कमी से होने वाले रोग दिये गए हैं तो आपके सामने पहला ओप्षन है विटामिन B, बेरी-बेरी, विटामिन C, इसकरवी, विटामिन D, रिकेट्स, या विटामिन A, पिलाग्रा तो आपका सही उत्तर होगा विटामिन A पिलाग्रा विटामिन B की कमी से बेरी-बेरी रोग हो जाता है विटामिन C की कमी से सकर्वी रोग होता है विटामिन D की कमी से रिकेट से हो जाता है विटामिन A की कमी से रताउंधी होता है अगला प्रशन है सही सुमेलन नहीं है यह भी सुमेलन से प्रस्न है तो यह भी वही चीज है किसकी कमी से कौन सरोग नहीं हो जाता है तो थामीन की कमी से बेरी-बेरी दूसरा अपसन है विटामीन D की कमी से सूखा रोग विटामीन K की कमी से बंध्यापन या नियासिन की कमी से पिलाग्रा तो जो बंध्यापन रोग गया गया विटामिन E की कमी से होता है, जबकि विटामिन K रुधिर का ठक्का बनाने में मददकार होता है अगला प्रश्ण है सही सुमेलन नहीं है ये भी सुमेलन से प्रश्ण है आपके सामने अपसन है वितामीन, कैरोटीम, एंजाइम, पेपसिन, हार्मोन, प्रोजिस्टेरॉन या प्रोटीम, रेनिंग तो आपका सही उत्तर होगा प्रोटीम, रेनिग अगला प्रश्ण है प्रोटीन एम वसा दोनों की प्रचुरता है आपको बताना है कि इन चार पदार्थों में से कौन से पदार्थ में प्रोटीन एम वसा दोनों की प्रचुरता होती है तो पहला option है आपके सामने नारियल में, दूसरा मूंग फली में, तीसरा सोया बेन में या चौथा सूरज मुखे में तो आपका सही उत्तर होगा, गेस करिए आप आपका सही उत्तर होगा, मूंग फले में, मूंग फले में प्रोटीन एम वसाथ दोनों की परचुरता होती है अगला प्रशन है, गेहु में रोटी बनाने के गुणों को प्रभावित करने वाला पदार्थ है तो आपके सामने आपसन है ग्लाइसीन, दूसरा है ग्लो, बुलिन, तीसरा है ग्लू, टिन, चौथा है लाइसीन तो आपका सही उत्तर क्या होगा, गेस करिए आप आपका सही उत्तर होगा, ग्लू, टिन अगला प्रश्ण है पपीते में मुख्यता कौन सा विटामिन पाया जाता है तो आपके सामने अप्सन है विटामिन A, विटामिन B, विटामिन C, विटामिन K तो गेस के लिए आप पपीते में कौन सा विटामिन पाया जाता है तो आपका सही उत्तर होगा विटामिन C और इसका सही उत्तर इसका डिटेल होगा पपीते में मुख्यता विटामिन C प्रचुर मात्र में पाए जाता है पपीता विटामिन A तथा विटामिन B1 का भी अच्छा स्रोथ होता है तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लेगी अगर वीडियो अच्छी लेगी है जिसको लाइक करिए अपने दोस्तों के साथ इसको जरूर सेर करिए जिससे ज़्यादा ज़्यादा लोगों तक अपनी पहुँच बना सके और चैनल को सब्स्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना न भूलिएगा जिससे आपको अगर आप बेल आइकन नहीं प्रेस करेंगे तो आपको notification चैनल की नहीं मिल पाएगी जब मैं कोई वीडियो अप्लोड करूँगा तो आपके पास उसकी सूचना नहीं पहुंच पाएगी तो सूचना लेने के लिए आपको बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना होगा बेल आइकन प्रेस करने के बाद आल बटन पे भी क्लिक करना होगा जिससे सारी notification आपके पास पहुंच सकें हमारे चैनल पे लगातार इस तरह के वीडियो अप्लोड होते रहते हैं जो आपके competitive exams में आपके लिए बहुत मातपूर साबित होंगे वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत थन्यवाद